अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। सो फ्रेंड कैसे हो आप लोग? सो फ्रेंड आज हमारे पास आया है एक एम आई का नोट 10 प्रो, ठीक है, जिसमें इशू है ये फ़ोन डेड है। सबसे पहले इसको ओपन करेंगे और उसकी बूटिंग चेक करेंगे। तो देखिए जैसे ही हमको बूटिंग में लगता है ये सीपीयू का इशू है या एमएमसी का इशू है, तो हमारा दिल एकदम गार्डन गार्डन हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे बूटिंग के हिसाब से सीपीयू का इशू है। तो जानिए और साहब बताइए इनको।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
जैसे ही बोर्ड को बाहर निकाला तो उसकी कंडीशन देखने के बाद पता चला ऊपर से तो फ्रेश दिख रहा था, लेकिन अंदर से पूरी उसकी शील्ड वगैरह सब निकाली हुई है, ठीक है। तो देखिए उसकी कंडीशन है, और ऐसी बैड कंडीशन जब दिखती है तो माइंड पूरा इस तरीके से हो जाता है, ऐसी इज्जत हो जाती है उसकी। देखिए आप आगे।
गजब बेइज्जती है।
सो, अभी यहाँ पे 11 नंबर सर्जिकल ब्लेड लेके इसको स्क्रैच करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा कितने ट्रैक टूटी है यहाँ पे। तो ज़्यादा ट्रैक मिस नहीं है यहाँ पे, एक से दो ट्रैक मिस है, ठीक है। और बूटिंग के हिसाब से हमने देखा था ये सीपीयू का इशू है, तो सीपीयू और यूएफएस भी इसका रिवॉल्व करना ही पड़ेगा, ठीक है।
अरे टेंशन नहीं लेने का, अपुन है ना।
सो, अभी यहाँ पे हमको सीपीयू रिमूव करना है। तो देखिए सबसे पहले ग्लू कट कर रहे हैं, ठीक है। तो ग्लू कट करने के बाद हम सीपीयू निकालेंगे, और सीपीयू निकालने के लिए पहले सीपीयू को अच्छे से हीट होने देना, ब्लेड को एकदम पोलाइटली इन करना है। देखिए यहाँ पे मैं एकदम इजीली इनपुट कर रहा हूँ और यहाँ पे उठा देना है एकदम इजीली, ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करनी है, ठीक है। तो ये सीपीयू निकलने के बाद यहाँ पे टेम्परेचर को डाउन करना है, ठीक है, क्योंकि ये 400 डिग्री के बॉल होते हैं। टेम्परेचर डाउन करने के बाद जो नीचे का ग्लू है आपको वो भी निकालना पड़ेगा, और कोई स्पेशल ब्लेड नहीं चाहिए, जो हमारा ग्लू काटने का ब्लेड है उसी से यहाँ पे हम रिमूव करते हैं। तो देखिए यहाँ पे एकदम ईजिली हो जाता है। तो अगर आपको एकदम अच्छी तरीके से C P M M C का काम सीखना है तो नेक्स्ट बैच हमारी स्टार्ट हो रही है, आप एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। तो ये ग्लू क्लीन होने के बाद यहाँ पे हमको गुडविक चलानी है ताकि ये ज़ीरो ज़ीरो हो जाए, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पे इसको ज़ीरो ज़ीरो करेंगे। ये ज़ीरो ज़ीरो होने के बाद यहाँ पे ये बोर्ड रेडी हो जाएगा। अपना को सी पी ओ और U F S M M C जो भी है उसका भी ग्लू क्लीन करना पड़ेगा। तो कोई आपको यहाँ साफ़ करने के लिए, ग्लू निकालने के लिए कोई लिक्विड की ज़रूरत नहीं पड़ती है। विदाउट लिक्विड आप इजीली रिमूव कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सी पी ओ कितना आसानी से क्लीन हो जाएगा। कोई यहाँ पे स्पेशल लिक्विड वगैरह नहीं लगवाया है, एक ब्लेड से ही क्लीन किया है, जो अपना ग्लू निकालने का ब्लेड आता है जिसे हम ग्लू कट करते हैं, वुडन के हैंडल बोलते हैं उसको। तो देखिए यहाँ पे सी पी ओ रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे यू एफ एस का ग्लू क्लीन करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैंने रिबॉलिंग पार्ट को स्किप कर दिया है, रिबॉलिंग नहीं बताया है, ठीक है।
तो देखिए ये बिल्कुल क्लीन हो चुका है। अब हम यहाँ पे इसको रिबॉल करने के बाद बोर्ड में फ़िक्स कर देंगे। तो रिबॉलिंग का पार्ट मैंने स्किप कर दिया है। अब यहाँ पे हम सीधा इसको फिक्स करेंगे क्लीनिंग के बाद। तो देखिए यहाँ पे ये जो लाइन कट थी उसमें हमने जंपर कर दिया है, यू विंक लगा दिया है। अब यहाँ पे हम C P O U F S को फिक्स कर देंगे। इसको रिबॉल करके दिया है हमारे फरदीन सर ने, ठीक है। अगर आपको रिबॉलिंग में इशू है परफेक्ट वे में कैसे करना है तो आप बताइए, मैं उस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो देखिए जैसे ही हम यहाँ पे C P M M C लगा देते हैं, ठीक है, तो जैसे ही हम चेक करने जाते हैं तो हमारा दिल एकदम मस्त हो जाता है कि जैसे ही फ़ोन ऑन हो जाएगा तो आपको अक्षय कुमार साहब बताएंगे आगे हमारा दिल क्या बोलता है।
पैसा ही पैसा होगा।
तो C P M M C लगाने के बाद मैंने यहाँ पे इसको चेक किया तो ये फ़ोन ऑन हो चुका है, क्योंकि बूटिंग के हिसाब से फ़ोन में सी पी ओ का ही इशू था। सो देखिए ये फ़ोन ऑन हो गया है बट बैटरी लो आ रही है, तो हम यहाँ पे इसको चार्ज पे रखेंगे और चेक करेंगे। तो देखिए कुछ टाइम चार्ज होने के बाद ये फ़ोन कम्प्लीटली ऑन हो चुका है। तो ये था आज का हमारा वीडियो, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।